हेलो दोस्तों, नमस्कार। SMKC चैनल में मैं आप सब लोगों का दिल से बहुत बहुत स्वागत करता हूं। अगर आपने पहली बार विजिट किया जरूर चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, साथ में बेल आइकन को हिट करके ऑल जरूर सेलेक्ट कर लेना। उसी के साथ साथ फ्री Stock Market Classes इस चैनल को भी चाहो तो सब्सक्राइब करके रख सकते हो। यहाँ पर भी बेल आइकन को हिट करके ऑल जरूर सेलेक्ट करके रख लेना। इस चैनल का लिंक ऊपर आई बटन पे या फिर नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। उसी के साथ साथ आज के दिन के बहुत सारे इंपॉर्टेंट वीडियोस आ चुके हैं, सभी वीडियो के लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए हैं, आप चाहो तो उनको भी कवर कर सकते हो। तो चले दोस्तों फिलहाल इस वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। सो दोस्तों अभी हम लोग आ चुके हैं बिल्कुल हमारे नॉर्मल स्क्रीन के ऊपर। एंड दोस्तों लिटरली मतलब बोलते हैं ना कि आपका कोई एक ऐसा स्टॉक है जो चल रहा है, राइट, ठीक है, परफॉर्मेंस यहाँ पे दे रहा है, एंड बीच में ही खबर आ जाती है कि आपकी उस कंपनी को यहाँ पे शायद से टाटा ग्रुप खरीद सकती है, राइट। तो अगर ऐसी न्यूज़ सामने आ जाए तो क्या होगा? डेफिनेटली दोस्तों बहुत ही खुशी के लिए हम लोगों को देखने को यहाँ पे मिल सकते हैं, क्योंकि टाटा ग्रुप कोई ऐसा वैसा स्टॉक नहीं है। प्लस देखा गया तो कोई छोटे शेयर होल्डर का हक मार के कुछ कंपनियां रहती है ना ऐसे, मतलब बड़े ग्रुप कि खुद के फ़ायदे के लिए छोटे शेयर होल्डर को देखते नहीं है एंड खरीद लेते हैं। तो टाटा ग्रुप तो ऐसा बिल्कुल भी करता नहीं है। टाटा ग्रुप हमेशा माइनॉरिटी शेयर होल्डर्स के बारे में भी सोचता है। मतलब बताने का मकसद क्या है कि एक ऐसा शेयर है दोस्तों जहाँ पे शायद से अभी आप खुशी मना सकते हो, मतलब जिनके पोर्टफोलियो में रहेगा कि टाटा वहाँ पे बहुत बड़ी हिस्सेदारी खरीदने वाला है, एंड जिस परसेंटेज में वो खरीदने वाले हैं उस हिसाब से हम लोग कह सकते हैं कि वो कंपनी उनके भी पक्ष में चला जाए, राइट। सो वो कौन सी कंपनी है, कौन से वो लकी शेयर होल्डर्स है, तो उसी से रिलेटेड बात करना चाहूँगा दोस्तों। तो आपको याद है कल के ही दिन मैंने एक वीडियो बनाया था एम्फी से related, association of mutual fund in India. So यहाँ पे mutual fund से रिलेटेड अगर हम लोग बात करें दोस्तों तो इंडिया में जो पार्टिसिपेशन है वो mutual fund में बढ़ता ही जा रहा है। मैंने आप लोगों को कल भी बताया था, सबसे मेन जो डेटा था पाँच साल पहले की बात करें, जितना पूरे बारह महीने में जो पैसा आता था वो अभी पाँच साल के बाद दो हज़ार बाईस में चार महीने में ही उससे कई गुना ज़्यादा आ रहा है पैसा। तो आप अंदाज़ा लगा सकते हो आने वाले नेक्स्ट पाँच साल में कितना पैसा आ सकता है। सो डेफिनेटली mutual fund में स्कोप है, हर किसी को यहाँ पे पता है। हर कोई मार्केट को खुद से तो ट्रैक नहीं कर सकता है। बहुत सारे प्रोफेशन, प्रोफेशनल लोग हैं जिनको अपनी, अपनी प्रोफेशनल लाइफ संभालनी है, बट वो इन्वेस्ट करना चाहते हैं, तो वो क्या करते हैं, ऑब्वियसली mutual fund के थ्रू बाजार में पैसा लगाते हैं। सो दोस्तों यहाँ पे जो ज़बरदस्त न्यूज़ देखने को मिल रही है कि टाटा ग्रुप यहाँ पे क्या करने वाला है, एक असेट मैनेजमेंट कंपनी को यहाँ पे खरीदने वाला है। यस, मतलब रिपोर्ट के जरिए सारी खबरें देखने को मिल रही है। एंड उस कंपनी का नाम है दोस्तों UTI AMC। Yes दोस्तों, UTI AMC की अगर हम लोग बात करें, आज के दिन आप लोगों ने देखा होगा लगभग 14% के आसपास हम लोग को तेज़ देखने को यहाँ पे मिला। अभी कोई स्टॉक ऐसे थोड़ी ना भागेगा, उसके पीछे कोई ना कोई रीज़न तो रहेगा। सो दोस्तों यही रीज़न हम लोग को फिलहाल तो देखने को यहाँ पे मिल रहा है। सो UTI AMC की अगर हम लोग बात करें, मैं सारा आर्टिकल अभी आप लोगों को यहाँ पे बताने वाला हूँ, बट मैं चीज़ों को रिपीट कर रहा हूँ बार बार कि रिपोर्ट के जरिए, सोर्सेज के जरिए खबर देखने को यहाँ पे मिल रही है। बट बाजार ऐसे ही चलता है दोस्तों, ऑफिशियल न्यूज़ आने से पहले ही हम लोग को यहाँ पे अनऑफिशियल न्यूज़ देखने को मिल जाती है एंड इसके चलते बाजार पहले रिएक्ट कर देता है। सो दोस्तों अभी मैं यहाँ पे आना चाहूँगा आर्टिकल के ऊपर एंड इसमें आप लोगों को बहुत सारी चीज़ें सीखने को मिलने वाली है। प्लस यहाँ पे कुछ चीज़ें मैंने आप लोगों को Stock Market Classes उस चैनल में मैंने कुछ लेक्चर्स में आप लोगों को सिखाई थी, तो वो चीज़ें आप लोगों को अभी परफेक्टली यहाँ पे फिट बैठते हुए देखने को यहाँ पे मिल रही है। तो आपको मतलब कॉन्सेप्ट जो आपका है वो बिल्कुल क्लियर हो जाएगा। तो चलिए सबसे पहले फॉर्मेलिटी कर लेते हैं। UTI AMC की अगर हम लोग बात करें, ट्यूसडे की बात करें, आज ही के दिन की बात करें, 15% भागा। क्यों भागा? रिपोर्ट के जरिए। देखिए मैं हाईलाइट कर रहा हूं दोस्तों बार बार इस चीज़ को कि रिपोर्ट देखिए कभी गलत होता है, कभी कभी ऐसा भी हो सकता है कि बोल सकते हैं कि अफवाह है करके, राइट, वो तो हमारे हाथ में नहीं, बट जैसे मैंने कहा कि 100% कोई सच नहीं होता है, बट 90% अगर देखा गया तो मार्केट में रिपोर्ट के जरिए आने वाली खबरें सच होती है। सो आप यहाँ पे देख सकते हो रिपोर्ट के जरिए बताया जा रहा है, क्या बताया जा रहा है, tata ग्रुप 45% स्टेक यहाँ पे खरीद सकता है। इतनी बड़ी बात हम लोग को देखने को यहाँ पे मिल रही है। सो रिपोर्ट के जरिए आप देख सकते हैं, to according to the report Tata asset management company Tata AMC यहाँ पे प्लान कर रहा है। क्या प्लान कर रहा है? To acquire the shares held by the four public sector undertaking PSU in the fund house that manage asset worth 2.24 trillion. अभी इसका अर्थ क्या हुआ दोस्तों? इसका अर्थ बहुत ही ज़बरदस्त है। एंड यहाँ पे बिटवीन द लाइंस कुछ चीज़ें आप लोगों को समझ में यहाँ पे आनी चाहिए। अगर आपने ये पढ़ने के बाद आपको कुछ चीज़ें यहाँ पे ट्रिगर नहीं हुई, मतलब आपका स्टडी मतलब कमज़ोर तो नहीं मैं बोल सकता, थोड़ा सा आपको और भी मतलब पढ़ना पड़ेगा। एंड अगर आपने ये चीज़ को गेस किया होगा कि ऐसा है, मतलब जैसे मैंने ये चीज़ों को पढ़ा तो मुझे समझ में आया कि ये कंपनी में शेयर होल्डिंग पैटर्न क्या रहेगा। मतलब आप यहाँ पे देख सकते हो दोस्तों, जो tata ग्रुप यहाँ पे जो TATA AMC क्या करने वाला है, UTI AMC को खरीदने की बात हो रही है। खरीदने मतलब कितना, 45% शेयर्स खरीद रहा है। अभी 45% खरीदने के बाद और 6% खरीदने में क्या जाता है, तो वो बाद में ज़रूर किसी के साथ डील करके खरीद भी सकते हैं। सो 45% वो शेयर मतलब खरीदने जा रहे हैं, बट उनको क्या करना पड़ रहा है कि 4 PSU से शेयर खरीदने पड़ रहे हैं। इसका अर्थ क्या है दोस्तों, डेफिनेटली इतना बड़ा स्टेक किसी पब्लिक सेक्टर के पास है या फिर किसी अन्य शेयर होल्डर के पास है, मतलब इस कंपनी में प्रमोटर है ही नहीं या फिर प्रमोटर के पास बहुत ही कम शेयर है। मैंने आप लोगों को एक चीज़ यहाँ पे सिखा के रखी थी, चलो मैं आप लोगों को दिखाना चाहूँगा। ये देखिए share holding pattern, UTI AMC का शेयर होल्डिंग पैटर्न मैं आपको दिखाना चाहूँगा। देखिए यहाँ पे प्रमोटर है नहीं, ये प्रोफेशनली मैनेज कंपनी, पहले से ही प्रमोटर नहीं थे। एंड फॉरेन इन्वेस्टर थोड़े से ही है, डीआईज आप लोग देख सकते हैं एंड पब्लिक है। सो, यहाँ पे आप देख सकते हैं डीआईज में मैं क्लिक कर लेता हूँ तो यहाँ पे चार पब्लिक सेक्टर मतलब इनके नाम सामने यहाँ पे आ रहे हैं। कौन सा? पंजाब नेशनल बैंक, यहाँ से इनका पूरा शेयर खरीदेंगे। देन बैंक ऑफ बड़ौदा, इनका लगभग 9.98 10% का शेयर खरीदेंगे। Then state bank of India 9.98, इनका भी पूरा स्टेक खरीदेंगे। एंड उसी के साथ साथ लाइफ इंश्योरेंस एलआईसी की अगर हम लोग बात करें, कॉर्पोरेशन एलआईसी बात हो रही है 9.98, तो उनसे भी यहाँ पे शेयर खरीदेंगे। सो ये चार लोगों का मिलाकर स्टेक हम लोग को देखने को मिलने वाला है, जिसका अगर आप लोग टोटल करोगे तो 45 के आसपास हम लोग को जाते हुए देखने को यहाँ पे मिल रहा है, राइट। सो जैसे मैंने आप लोगों को बताया था कहाँ पे? Stock Market Classes, इस चैनल पे भी हर सैटरडे वीडियो आता है, आप लोगों को पता है। यहाँ पे ये देखिए, ये वाला वीडियो जहाँ पे प्रमोटर होल्डिंग जीरो रहती है, यहाँ पे एडवांटेजेस एंड डिसएडवांटेजेस क्या है, तो आप ज़रूर इस वीडियो को देख सकते हो। इसका लिंक मैंने ऊपर आई बटन पे दिया है। तो वहाँ पे मैंने बताया था कि प्रमोटर जीरो होना, राइट, यहाँ पे मतलब क्या-क्या चीज़ें हो सकती है। वहाँ पे मैंने ये एक पॉइंट भी कवर किया था कि कोई भी आके कभी भी कंपनी को क्या कर सकता है, खरीद सकता है। एंड उसी का प्रैक्टिकल एग्जाम्पल अभी हम लोग को फिलहाल रिपोर्ट के जरिए क्यों ना हो सही, फिलहाल तो हम लोग के सारी चीज़ें देखने को यहाँ पे मिल रही है। सो, अभी हम लोग वापस आ चुके हैं आर्टिकल के ऊपर। ये देखिए सारी चीज़ें वही यहाँ पे लिखी हुई है। यहाँ पे देखिए आगे क्या लिखा है, इफ लिखा है। इफ क्यों लिखा है, जैसे मैंने कहा कि रिपोर्ट के जरिए न्यूज़ है, जब तक कंफर्म नहीं होता है तब तक हम लोग ऐसे ही बात करेंगे भविष्यवाणी के हिसाब से। So if the deal goes through, मतलब अगर ये डील सक्सेसफुली हो जाती है तो नो डाउट यहाँ पे हम कह सकते हैं TATA AMC, tata की भी खुद की एएमसी वाली कंपनी जो Stock Market में लिस्टेड तो नहीं है, एंड UTI AMC ये Stock Market में लिस्टेड है, ये अगर दोनों मिल जाए सो दोस्तों इनका पोजीशन हो जाएगा sixth largest fund house in the country. So हम लोग जरूर कह सकते हैं इसके पहले की जो पोजीशन थी यूटीआई की अगर हम लोग बात करें तो ये रैंक था उसका आठवें नंबर पे, एंड TATA AMC की रैंक की बात करें तो वो है थर्टींथ पोजीशन पे, राइट। सो डेफिनेटली यहाँ पे tata कैसे खरीद रहा है, बाकी चार पब्लिक सेक्टर से शेयर्स खरीदेंगे एंड यहाँ पे हम लोग कह सकते हैं आने वाले समय में कुछ और भी अगर यहाँ पे परसेंटेज वो मैनेज कर लेते हैं तो कंट्रोलिंग स्टेक भी इनके अंडर यहाँ पे आ सकता है। सो डेफिनेटली ये एट नंबर, ये तेरह नंबर दोनों मिल जाएंगे तो ज़रूर यहाँ पे डायरेक्टली सिक्स्थ नंबर पे जंप करते हुए देखने को मिलेंगे। असेट मतलब एयूएम की अगर हम लोग बात करें तो ये सिक्स्थ नंबर पे इतना बड़ा असेट मैनेज करते हुए देखने को यहाँ पे मिल जाएंगे, तो जो बहुत ही बड़ी बात हम लोग को देखने को यहाँ पे मिल सकती है। नेक्स्ट अगर हम लोग यहाँ पे बात करें दोस्तों तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हो कि इतनी बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ आ जाने के बाद यहाँ पे कंफर्म करने के लिए tata ग्रुप को पूछा गया, राइट। उसी के साथ साथ अगर हम लोग यहाँ पे बात करें यूटीआई को भी पूछा गया, तो ये देखिए both Tata AMC UTI AMC refuse to comment on a market speculation, मतलब जो ये अभी चल रहा है उससे रिलेटेड उनको पूछा गया, उन्होंने डिनाई नहीं किया, उन्होंने कमेंट ही नहीं किया, वो साइलेंट रहे। तो डेफिनेटली यहाँ पे हम लोग कह सकते हैं शायद से ये न्यूज़ हम लोग को सच भी साबित होते हुए देखने को यहाँ पे मिल सकती है। सो डेफिनेटली यहाँ पे बहुत सारे कॉम्प्लिकेशंस भी हो सकते हैं, कुछ रूल्स आते हैं, रेगुलेशंस रहते हैं, बट इतना तो हम लोग कह सकते हैं कि अगर ये न्यूज़ अगर सच साबित हो जाती है तो UTI AMC वालों के लिए बहुत ही शानदार न्यूज़ रहेगी, क्योंकि ऐसा वैसा कोई इस कंपनी को नहीं खरीदेगा। 45% है, खरीदना बोलना थोड़ा सा गलत रहेगा, बट स्टिल tata ग्रुप हम लोगों को यहाँ पे इस कंपनी में 45% अगर वो यहाँ पे, अ, मतलब, अ, पोजीशन बना लेते हैं यहाँ पे अपनी, तो डेफिनेटली इनके लिए बहुत ही ज़बरदस्त बात यहाँ पे साबित हो सकती है।
अभी तक की अगर हम लोग यहाँ पे बात करें तो जैसे कि मैंने आप लोगों को बताया यहाँ पे प्रमोटर तो देखने को नहीं मिल रहे, तो यूएस बेस्ड टी रो प्राइस की अगर हम लोग बात करें उनके पास तेईस परसेंट शेयर्स है इस कंपनी की अगर हम लोग बात करें। एंड डेफिनेटली यहाँ पे हम लोग कह सकते हैं कि अगर tata यहाँ पे सक्सेसफुली अचीव कर लेता है तो उन्हीं का नाम सबसे ज़्यादा टॉप पे देखने को मिल जाएगा। बट जैसे मैंने कहा कि सबसे बड़ा प्रॉब्लम क्या है कि यहाँ पे सरकार से यहाँ पे इन चार पब्लिक सेक्टर जो शेयर होल्डर्स है उनसे उनको परमिशन लाना पड़ेगा, राइट। डाइवेस्टमेंट से रिलेटेड ही हम लोग को ये सारी चीज़ें देखने को मिल रही है कि वो अपना स्टेक यहाँ पे बेच दे करके। सो अगर सरकार यहाँ पे परमिशन दे देती है एंड यहाँ पे एमफी से रिलेटेड भी कोई दिक्कतें नहीं होती है, सेबी से भी कोई दिक्कतें नहीं होती है, तो डेफिनेटली यहाँ पे tata uti AMC को यहाँ पे क्या कर सकता है, 45% स्टेक के साथ यहाँ पे खरीद के आगे बढ़ सकता है। सो देख लेते हैं, अभी जितना न्यूज़ था उतना मैंने आप लोगों के सामने रख लिया है। आगे जो भी न्यूज़ यहाँ पे आ जाएगी वो मैं आपके सामने यहाँ पे रख दूंगा। बट जाते जाते भी मैं आप लोगों को वापस रिमाइंड करना चाहूँगा रिपोर्ट के जरिए एंड ये सोर्सेज के जरिए फिलहाल तो खबर देखने को मिल रही है। सो वीडियो अच्छा लगे तो चाहो तो लाइक एंड शेयर कर सकते हो। एंड डीमैट अकाउंट अभी तक ओपन नहीं किया है तो लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में 25 वीडियो की लिस्ट आपको बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट मिल जाएगी। आपका नाम, कौन सा अकाउंट आपने एक लिंक के थ्रू ओपन किया है ये भी कमेंट सेक्शन में बता सकते हो। तो हफ्ते भर के अंदर अंदर सारी videos free of cost provide कर दी जाएंगे। So that's it, thank you very much दोस्तों, we will be meeting our next video. तब तक के लिए बाय बाय।